Assalamualaikum, I am from ISEA School System, Pindigabe. Today my lecture is for grade 8, subject, Urdu. Now we start our lecture. Unit number 4, Pakistan کے چند اہم تہوار. इस unit में आपको पाकिस्तान के तहवार के मतलिक बताया जाएगा कि पाकिस्तान में कौन-कौन से तहवार होते हैं. आप लोग बड़ी क्लासेज हो, आपको पता होगा कि पाकिस्तान में कौन-कौन से तहवार मनाए जाते हैं. अलहमदुलिल्ला, वी आप मुस्लिम्स और हमारे मुसल्मानों के जो तहवार हैं, उमीद करती हूं कि हर बच्चे को पता होंगे. जैसे कौन-कौन से हमारे मजबी तहवार कौन-कौन से हैं, शब बेरात, शब मेराज, ईदुल्फित्तर, ईदुलिजा, यूम अशूरा और जश्ने ईदुल्मिलादुल्नबी. तहवार हमारी जिन्दियों में बहुत एहम किर्दार अदा करते हैं. इससे हमारी तहजीब उसकाफ़त का पता चलता है, कि हमारी तहजीब क्या है, या हमारी थकाफ़त क्या है. ठीक है, इस्कामी नज़रिये के मताबिक हम तै Wirtschaft मनाते हैं तै watercolor मनाने से एक दूसरे में महभत, बामी हंगी पैसे ह растे होती है इसलिए हमें यह तैवार मनाने चाहिए और हम मनाते भी है ठीक है, आपने सबक की reading करनी है सबक की reading में क्या है? लिडिंग में ये है कि पाकिस्तान हमारा मुल्क पाकिस्तान एक ऐसी अकाहिए है जिसमें मुखलिस काज़ों तैजिबों का रंग शामिल है ठीक है इसकी एक मिसाल एक रंगरा गुल दस्ते किसी है हर फूल अपनी जुद्दगाना हसियत का हमिल होने के बावजूद गुल दस्ते में से किसी तरह अलग नहीं होता इसी तरह पाकिस्तान के जो लाके हमारे लाके कौन कौन से हैं हमारे जो लाके हैं पन्याब सेंद, बलोचस्तान, खेबर पखतुन, हुआ और गिलगत, पलस्तान, अजाद, किश्मीर के लावा कि कबाईली लाके इंजन्सियों का अलाग अलाग तरीका है सब की जबाने मुखतलिफ है पेनावे मुखतलिफ है पेनावे मीन जो हम ड्रेसिंग करते हैं कि सब के ड्रेसिंग्स मुखतलिफ है ठीक है, सब एक दूसे मुखतलिफ होने के बावजूद भी हम लोग अपने तैवार, जोंको शोक के साथ मनाते है पाकिस्तानी तैजीब में इन सब का रंग शामिल है इन तैजीब को बनाने निकाने के लिए इसलामी तैवार और रोवायात का बड़ा एहम किरदार है हमारे मजब्गी तैवार में शब बेरात, मेराज, एदुल फित्तर, एदुल लिजा, योम अशूरा और जिश्निद अमलाद नबी को खासमियत हासिल है इसके लाव गएर मुस्मों के भी मजब्गी तैवार होते हैं उनके अपने तैवार होते हैं जैसे क्रिस्टिन है तो वो क्रिस्मिस करते हैं हिंडियन हैं, हिंदू हैं तो दिवाली वगएरा शामिल होते हैं उनके तैवारों में और वो हमारे तैवारों में भी भरबूर हिसा लेते हैं ठीक है ये तैवार्ट लोगों की दिम्यान होबत का रिश्टा मस्पूत करते हैं हमारे तैवारों में से सबसे एहम है जि लोग विर्से का मेला पाकिस्तानी तैवारों में लोग विर्से का कौमी अधारा काइम किया गया है इस अधारे के जिरे एत्माम हर साल अक्तूबर के पहने हफ़ते में लोग विर्सा मेला मनकित किया जाता है लोग फिर्सा इसलमबात में लोग फिर्सा है आप लोगों ने उमीद है कई बचों ने देखा होगा कि लोग फिर्सा में उसमें बहुत अच्छे तरीके सिसका आफ़त बियान की गई है हमारे हर सुबह किसका आफ़त बियान की गई है उसमें हर चीज वाज़ा बताई गई ह दिखाई गई है किस तरह ये हमारे तहवार होते हैं या लोग किस तरह हर अपने तहवार मनाते हैं ठीक है ये मेला एक अफ़ता जारी रहता है इसमें रंगा-रंग तकरीब बात का इत्माम किये जाते है मखले सुबों की दस्तकारियों और ग्रेलू संतों की नमाईश होती है हर सुबे की तैजिव स्काफ़त को जाने कमों का मिलते है ठीक है ये इसके आगे है मेला मुवेशियां पाकितान विर्णादी तो पर एक जरी मुल्क है एक्समल के एक्सिया जरात के पेशे से मुसलीक है लोगों की बड़ी तैदात आलन असल के मेवेश और भेड बकड़ इять पालते हैं इन से तजरती मकासिद भी हासल होते हैं ये तफरीह का जरीया बनते हैं और ये हर साल का इस मेले का थमाम होते है हर साल फरवरी के आखरी हफ्ते में पाकिसान के दिल लहोर में मनकित होता है पाकिस्तान से लोग अर्ला नसल के जनवार नमाईश के लिए लाते हैं ठीक है इसके लाव मेले में बेलो की दोड़ घूर सुवारी ने जबा से उठा कर रक्स के लावा पोलो में जमनास्टिक मजार दिगर रंगुस काफ़त का पुग्राम होता है और राग के वक्त आतिश बाजी का खुबसूरत मजारा इस मेले को चार चांड लगा देता है फोजी प्रेट मुस्लिफ लाकों के रक्स भी पेश किये जाते हैं आगे है शेंदूर का पोलो तहवार पकिस्तान के शुमाली लाकजात को सियाओं की जनत कहा जाता है शेंदूर का खुबसूरत और दिर रुबा लाका भी इन में शामिल है गिलगेत और चितराल के दिरमिया शेंदूर का धरकरा कराम हिंदू का शुपामीर के पहाड़ी सिल्सलों का संगम है इस तरह में पिछले आठ सो साल से पोलो एक रुवाइती खेल के तोर पर मारूफ है जहां हर साल आठ और जुलाई अगस्त जुलाई गिलगेत और चितराल के रुवाइते हरीफो टीमो के मौबेन पोलो मैत मनकित होता है शेंदूर सत्त समंदर की से 3738 मीटर की बलंदी पर वाक्या है इसलिए से दुनिया का बलंद तरीन पोलो ग्राउंड करार दिया जाता है सिबी मेला सिबी तर बुलाई के तहाने पर अबाद एक कदीम शेर है ये शेर कोईटा से तीन गहंटी की मुसाफ़त पर जनूम मश्रिक में वाक्या है यहां हर साल पंदरा फरवरी को ये शांदार्स काफ़ती मेला मनकित होता है कब होता है पंदरा फरवरी को ठीक है पाक्सान के कोमी तैवारों और मेलों में सिबी मेला भी अपनी मुक्बूलियत का बाइस नुमाया मकाम रखता है इस मेली की रुएट भी एक सदी से ज्यादा अर्से पर है ये मेला पहली बार 1885 अठारह सो पचासी में मनकिद हुआ इस मेले में पाकिस्तान से शायकी नकठे होते हैं और आलन नसल के जनवरों की नमाइश होती है इन अर्सो के मौकब पर भी मेले उन तहवार मनकिद होते हैं बजरगान इदीन सुफिया एकराम के मिजार पर सलाना और सो का इनकात किया जाता है इन और सो के मौकब पर भी मुखलिव तक्रीबात मनकिद होती है जिन में दूरों नस्देक से लोगों की बड़ी तैदाश चामिल होती है ठीक है यह आपको समझागे कि यह चैप्टर जो है यह इसलामी तहवार के मुतलिक है कि हमारे कौन कौन से तहवार है हर अलाके के ड्रेसिंग अलादा है खाना पीना अलादा है तो फिर भी जो हमारे तैवार होते है सब मिलकर उसको सेलिब्रेट करते है तो इसकी एक्सेसाइज हमने करनी है पाकिस्तान की चांदे है अमत्रवार कमने जवैट और मुतसर जवा मुतसर सवालात है इनके आपने जवाबाद कापी पे लिखने है ठीक है पाकिस्तान की तैविब्रेट काफ़त कैसी है लोग विर्से के मेल में कौन कौन से इशिया होती है शेंदूर कमने वकूँ सतासमंदा से शेंदूर की बलंदी ये सारे क्वेस्टन आंसर है आप डीडिंग इसकी अच्छी तरह करेंगे तो आपको सारी चीज़े मिल जाएंगी ये आपने अपनी नोट बुक पर क्वेस्टन आंसर इसकी करने है जो बुक वर्क है आपने बुक पर करने है ठीक है पाकिस्तान की तैविब्रेट काफ़त की मिसाल कैसी है एक फूल जैसी एक सूर दरख्त की एक रंगर अंगल दस्ते की यहरी बरी एक रंगर अंगल दस्ते की पाक्सान के मुखने फिलाकों के लोगों को एक लड़ी में परो दिये गए इस्लामी नजरी ने लोग विर्सा का मेला शौरत का बाइस है आलमी पाक्सान बनादी तोर पर मुलके जराई पकस्तान के सबसे मेशी मुवे लकब होता है फर्वरी के आखरी अफ्तिम है लोग विर्सा के जिर इत्माम मेले के इत्माम कहा किया जाता है इसनाब बाद में पकस्तान को पकस्तान का दिल कहा जाता है लहोर को हर सार सिभी मेले के नकाद होता है 15 जनुरी को ये आपका बुक वर के आपने बुक पे करने ठीक है आगे जी दरजेल इटफास के मानी लोकस से तलाश करोएं न अपने जुम्लों में इस्तमाल करने जुम्ले आपने बनाने है ठीक है नेक्स टेम जकर मौना सलाकला करें आगे है जी पाके ये खाली जगपूर करेसी भी दरजेश के दहाने पर अबाद है ये भी आप जब डीटिंग करेंगे आपको इसकी फिल इंदी ब्लैंक्स मिल जाएगी आपने ये बुक पर ही करनी है नोट बुक पे आपने क्वेस्टन आंसर लिखने है ठीक है इसके बाद ये वाला क्वेस्टन करने है क्वेस्टन नमबर सिक्स दरजेशन मौराद को तरकीव का मफ़ून वाज्य करें और बस ये ये बाकी आपका बुक वार्क है आपने बुक पर ही काम करना है उमीद है आपको समझा क्या होगा ठीक है उर्दू का हमारा आज यूनिट नमबर फोर का लेक्चर नमबर वन था उमीद करती हो का आपको समझा गया होगा ठीक है थेंक यू वेरी मच अलाफेस